तो आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं SSD की, यानी कि Solid State Drive की। अगर आप अपने कंप्यूटर की स्पीड को बूस्टअप करना चाहते हैं, इंक्रीज़ करना चाहते हैं, तो आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन बचता है हार्ड डिस्क को चेंज करके आप SSD लगा लीजिए। आपके कंप्यूटर जो पुरानी Harddisk drive होते हैं जिसमें हमारे मैकेनिकल पार्ट होते हैं, मूविंग कंपोनेंट होते हैं, उसको चेंज करके आप Solid State disk का यूज़ कर लीजिए। SSD की मदद से क्या होगा कि आपका जो फास्टर डाटा एक्सेस होगा अपना SSD से, लोअर एक्सेस टाइम होगा और लेटेंसी होगी, ड्यूरेबिलिटी होगी और लेस पावर यूजेज होगा। इसके दोस्तों different different version, different different type देखने को मिलते हैं। मार्केट में बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइप की SSD अवेलेबल है, जिसमें से मोस्ट पॉपुलर हमारे 2.5 इंच की SATA SSD, जिसमें हमारे तीन वर्जन देखने को मिलते हैं, SATA 1, 2 और SATA 3। साथ में M.2 SATA SSD देखने को मिलती है और इसी का एक और वर्जन है mSATA, यानी कि ये छोटे साइज़ की होती है mSATA SSD। इसके बाद आती है M.2 PCIe SSD और एक सबसे मोस्ट पॉपुलर आज के टाइम में चल रही है M.2 NVMe SSD। अब आपके सिस्टम पे, आपके कंप्यूटर पे कौन सी हार्ड डिस्क बेस्ट रहेगी, कौन सी हार्ड डिस्क आपके सिस्टम को सपोर्ट करेगी, ये जानने के लिए आप इन सभी हार्ड डिस्क का जानना बहुत ही ज़रूरी है, जो आपको मैं वन बाय वन बताने वाला हूँ। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है संजीव और आप देखें मेरा YouTube channel the unstoppable power. तो लेट गेट स्टार्टेड। दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं SATA SSD की। देखने में हमारी इस तरीके की ये SSD होती है। ये बहुत ही पॉपुलर हार्ड डिस्क है आज के टाइम में, जिसको हम कंपनी कंप्यूटर में यूज़ करते हैं। ये हमारी फर्स्ट टाइप की SSD है और जो 2.5 इंच फोर फैक्टर में आती है। इसकी जो dimension है 2.5 इंच की होती है। ये जो हमारे laptop के हार्ड डिस्क के साइज़ की हमें देखने को मिलती है। तो ये जो है इसमें दोस्तों SATA बेस SSD होती है, जो आल्सो मोर सूटेबल होता है ओल्डर कंप्यूटर में और जिसकी आप स्पीड चाहते हैं कि इंक्रीज़ करना चाहते हैं उसमें इसका यूज़ कर सकते हैं। इसमें कनेक्टर देखने को मिलते हैं, हमारा SATA connector जो हम पुरानी Harddisk drive यूज़ करते हैं SATA, वही इसमें कनेक्टर यहाँ पे लगता है। और ये ग्रेड वे है कि आप इसको यूज़ करके आप अपने सिस्टम की जो स्पीड है उसको इंक्रीज़ कर सकते हैं, क्योंकि इसमें कोई भी मूविंग कंपोनेंट होते नहीं होता है जैसे हमारी पुरानी Harddisk drive में देखने को मिलता है। तो इसमें दोस्तों जो SATA Device काम करता है हमारा AHCI यानी कि advance host controller interface protocol के ऊपर काम करता है, ठीक है। और इसकी जो अलग अलग वर्जन है, जैसे SATA 1, इसकी 5 गीगा बिट पर सेकंड की यानी कि 150 MB पर सेकंड की स्पीड देखने को मिलती है। जो SATA का वर्जन 2 है।
गीगा बिट पर सेकंड की स्पीड मिलती है, यानी कि 300 हंड्रेड एम बी पर सेकंड। ऐसे जो साटा वर्जन थ्री है थ्री पॉइंट ज़ीरो, उसमें six giga bit per second, not byte, it's bit, ठीक है। तो ये approx six hundred M B per second की हमें स्पीड देखने को मिलती है इसके जो वर्जन थ्री पॉइंट ज़ीरो है, ठीक है। तो अगर आपके कंप्यूटर में इस तरीके का साटा पोर्ट है, अवेलेबल है, तो आप इसको अपने कंप्यूटर में अटैच कर सकते हैं। ये हमारी साटा केबल इसमें यूज़ की जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं अपने कंप्यूटर में। इसके बाद दोस्तों बात आती है M dot two SATA S S D, ये, ठीक है। तो ये जो SATA SSD है इसके लिए M dot two type S S D का यूज़ किया जाता है। एम डॉट टू पोर्ट इसमें लगता है और इसका जो फॉर्म फैक्टर है ये लाइटर है देखने में हमारी साटा जो SSD है उससे। और इसमें एम डॉट टू जो कनेक्टर का यूज़ किया जाता है, स्मॉल एक प्रिंटेड circuit board होते हैं, एक चिप होती है, जैसे हमारी रैम है, रैम की तरह देखने को मिलता है, ठीक है। तो इसमें ये एम डॉट टू स्लॉट दे रखे थे और ये भी दोस्तों हमारी जो इसकी स्पीड है ये सिमिलर ही साटा की तरह ही है, साटा हार्ड ड्राइव की तरह ही। और इसकी जो स्पीड है वो भी हमारे six hundred M B per second में हमें देखने को मिलती है, M B megabyte per second. और ये भी हमारी जो SATA SSD है उसी की तरह M dot two SATA S S D AHCI यानी कि advance host control interface protocol के ऊपर ही काम करती है। और इसमें दोस्तों अलग अलग साइज़ में अलग अलग फॉर्म फैक्टर में देखने को मिलती है, यानी कि इसकी जो चौड़ाई है वो हमारी 22 mm और इसकी लेंथ जो है 80 mm में देखने को मिलती है, जो सबसे बड़ा साइज़ है। और इससे स्मॉल साइज़ में आती है जिस तरह 22 30 जो लिखा होता है वो इसकी लेंथ और विड्थ, ये इसका फॉर्म फैक्टर का साइज़ होता है। तो आपके जो कंप्यूटर होते हैं जो मोस्टली laptop में देखने को मिलती है, तो laptop में आप इस तरीके की जो आ, SATA M dot two SATA S S D देखेंगे तो यहाँ पे आपका ये two fifty six G B की यहाँ पे साटा लगाई हुई है, जिसमें सिक्स गीगा बिट पर सेकंड की स्पीड हमें देखने को मिली है। तो ये हमारी M dot two SATA S S D है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों बात आती है mSATA SSD. ये नॉर्मली जो है SSD एक mini version है हमारा SATA SSD का, जो स्मार्ट फॉर्म फैक्टर में आती है। ये ultra compact computer, laptop, mobile device जैसे टैबलेट, इनमें ये आती है एम साटा स्लॉट जिसमें होता है, ठीक है। ये इंस्टॉल होती है जो है SATA SSD जिसमें ये एम डॉट टू स्लॉट देखने को मिलती है, ठीक है। मोस्टली ये हमारी जो स्मॉल साइज़ के जैसे डिवाइस होते हैं, जैसे हमारा laptop हुआ, उसमें ये देखने को मोस्टली मिलती है, ठीक है। जो लेटेस्ट एम साटा इसकी कैपेसिटी वन टेराबाइट की है और इसकी जो रीड राइट स्पीड है वो भी हमारी जो एम डॉट टू साटा है उसी की तरह ही है, six giga bit bit per second की स्पीड हमें यानी कि approx six hundred M B per second की स्पीड देखने को मिलती है इस तरीके की। तो ये हमारे इस laptop में इस तरीके से लगी होती है, देखने में इस तरीके की होती। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट SSD की, M dot two P C I S S D. ये जो P C I one of the solid state drive है, SSD का एक टाइप है जो कंप्यूटर में यूज़ की जाती है। ये PCI interface का इसमें यूज़ किया जाता है, which has become a new way to increase the speed of server and storage device. साथ में दोस्तों इसकी जो मैक्सिमम रीड और राइट की बैंडविड्थ है वो हमारा 2000 मेगा बिट पर सेकंड है और and can support up to 32 giga bit per second की, ठीक है, इतनी हमें इसकी जो बैंडविड्थ और स्पीड देखने को मिलती है। और ये इंस्टॉल करने के लिए दोस्तों हमारे कंप्यूटर में PCI SSD लगाने के लिए आपको मस्ट है कि आपके कंप्यूटर में PCIe M.2 slot होनी चाहिए आपके मदरबोर्ड के ऊपर, तभी आप इस SSD का यूज़ कर सकते हैं। और M.2 slot की on the motherboard must match the keys, मतलब आपके सिस्टम में ये देखना है कि ये आपका सिस्टम पे ये वाला स्लॉट लगती है या नहीं, ठीक है, आपको ये साइज़ देख लेना है, ठीक है, M.2 इस टाइप का होना चाहिए। अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट और सबसे मोस्ट पॉपुलर जो आजकल के टाइम में सबसे ज़्यादा चल रही है वो है M.2 NVMe SSD। दोस्तों ये जो SSD है ये थोड़ी एडवांस है, नए लेवल की टेक्नोलॉजी है। इसमें NVMe एक SSD का टाइप है, इसका मतलब है नॉन वोलेटाइल मेमोरी एक्सप्रेस। ये फाइव टाइम फास्टर है हमारी SATA SSD के, क्योंकि इसमें जो Protocol है वो डिफरेंट टाइप का यूज़ किया गया है। इसमें Protocol यूज़ किया जाता है NVMe का, ठीक है, यानी कि नॉन वोलेटाइल मेमोरी एक्सप्रेस। और जो पुरानी SSD थी उसमें AHCI का Protocol का यूज़ किया जाता है। और आज इसकी मैक्सिमम जो स्पीड है, जो इसका PCI version four आ रहा है, उसकी 800 MB पर सेकंड की स्पीड हमें देख 8000 MBPS की स्पीड हमें देखने को मिल रही है, ठीक है। इसके दोस्तों अलग अलग वर्जन है M dot two N V M E S S D के, जिसमें हमारा P C I two point zero में हमें one thousand M B per second की स्पीड मिल रही है और P C I E three point zero में four thousand M B per second की स्पीड, और जो इसकी लेटेस्ट जो आज चल रही है फोर पॉइंट ज़ीरो उसमें एट थाउजेंड मेगा बाइट पर सेकेंड की स्पीड देखने को मिल रही है। इसमें दोस्तों मोस्टली अगर आप इंटरनेट पे देखते हो तो वहाँ पे लिखा होता है कि P C I generation two into four इस तरीके से अगर आपको लिखा होगा तो समझ लीजिए कि ये जनरेशन सेकंड है, इंटू टू का मतलब है इसमें टू लेन का यूज़ किया जा रहा है, टू लेन इसमें चल रही है। तो अगर इस तरीके से लिखा होगा तो उसकी जो मैक्सिमम स्पीड होगी वो वन थाउजेंड मेगा बाइट पर सेकंड देखने को मिलेगी। अगर आपका कुछ इस तरीके से लिखा होगा generation two into four four इसमें लेन है तो इसकी स्पीड डबल हो जाती है। अगर टू लेन है तो इसकी वन थाउजेंड है, अगर फोर लेन में आती है तो ये हमारी टू थाउजेंड मेगाबाइट पर सेकंड की स्पीड आती है। इसी तरीके से जो वर्जन थ्री है उसमें दोस्तों हमारी फोर लेन अगर आ होगी वर्जन थ्री में तो इसकी four thousand mega byte per second की स्पीड देखने को मिलती है। यहाँ पे लेन का भी बहुत ज़्यादा यूज़ है, ठीक है। तो मैक्सिमम आजकल फोर लेन ही आ रही है। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि PCI का कौन सा वर्जन है। आजकल जो लेटेस्ट चल रही है उसमें PCI जनरेशन फोर आ रही है। इंटू फोर लिखा होगा तो ये यानी कि जनरेशन फोर है और फोर लेन इसमें यूज़ की गई है और इसकी जो स्पीड है हमारी एट थाउजेंड मेगाबाइट पर सेकंड की देखने को मिलती है। अगर दोस्तों मैं आपको शॉर्टली बताऊं तो जो हमारे इंटेल के फर्स्ट से सिक्स जनरेशन के कंप्यूटर आए तो उसमें हमें मोस्टली 2.5 इंच की SSD ही देखने को मिली। उसमें M.2 का जो पोर्ट है, स्लॉट है, वो हमें देखने को नहीं मिले जिसमें हम जो है कार्ड टाइप की SSD लगा सके। और उसी के साथ जो सेवन्थ और एट्थ जनरेशन के जो कंप्यूटर आए इंटेल के, उसमें M dot two S S D port available हो गया मदरबोर्ड के ऊपर, जिसमें ये मोस्टली मदरबोर्ड जो laptop के हैं उसमें ये देखने को मिला। लेकिन डेस्कटॉप में जो हाई रेंज वाले हमारे डेस्कटॉप कंप्यूटर है, मदरबोर्ड हैं, उसमें M dot two slot port देखने को हमें मिला। जो हमारी डिफरेंट टू टाइप की हाँ जो SSD है इसको सपोर्ट करता है, जिसमें हमारा SATA M dot two S S D को भी सपोर्ट करता है और N V M E M dot two को भी सपोर्ट करता है। बस आपको ध्यान देखना है कि आपके कंप्यूटर में आ, ये चेक कर लेना है कि आपकी SATA M.2 को सपोर्ट करता है या N V M E M dot two को सपोर्ट करता है। ऐसा नहीं है कि आपका सेवन्थ या एट्थ जनरेशन का आपके पास कंप्यूटर है और उसमें M dot two S S D लगी है, ज़रूरी नहीं कि वो NVMe को ही सपोर्ट करे या SATA M.2 को। बस आपको वहाँ पे चेक कर लेना है, कंपेटिबिलिटी देखना है, मदरबोर्ड की जो डिटेलिंग देख लेनी है कि उसका जो M.2 पोर्ट दे रखा है, स्लॉट दे रखा है, उसमें कौन सी SSD आपकी सपोर्ट करेगी, ठीक है। तो कईयों में जो है SATA M.2 सपोर्ट करता है, कईयों में N V M E M dot two S S D को सपोर्ट करता है। इसी के बाद दोस्तों जो हमारे नाइन्थ और टेंथ जनरेशन के कंप्यूटर आए उसमें PCI वर्जन 3.0 आ गया, जो हमारा N V M E S S D को सपोर्ट करता है। और साथ में इसके बाद दोस्तों जो इलेवन जनरेशन और इसके अलावा ट्वेल्थ, थर्टीन, फोर्टीन जितने भी हमारी जनरेशन आई उसमें PCI वर्जन 4.0 देखने को मिल रहा है, जिसमें हमारी जो PCI version 4 की जो SSD है वो हमारी यहाँ पे चलती है। और मान लीजिए आप अगर 4.0 PCI M.2 का यूज़ करते हैं और आपके जो SSD है वो भी आपकी 4.0 को सपोर्ट करने वाली है, अगर आपको उस उसको जो है 3.0 पे लगाते हैं, कनेक्ट करते हैं, तब आपको स्पीड जो है ज़्यादा नहीं मिलेगी, आपको उतनी ही मिलेगी जितनी हमारी PCI 3.0 पे कंपेटिबिलिटी है। ठीक है, आपको कम स्पीड मिलेगी एज़ कंपेयर टू 4.0। अगर आप मैक्सिमम स्पीड चाहते हैं तो PCI version 4.0 का M.2 port हो और साथ में आपकी जो SSD है वो भी सेम होनी चाहिए, तभी आपको मैक्सिमम स्पीड देखने को मिलेगी। अगर दोस्तों आप ऑनलाइन देखते हैं SSD के बारे में तो आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलते हैं। ये हमारी 2.5 इंच की SSD है, जैसे ये सैमसंग की है। तो इसमें अगर इसकी डिटेलिंग देखें तो यहाँ पे देखो इसकी रीड और राइट स्पीड लिखी होगी, जो इसकी 560 जो है MB पर सेकंड की रीड स्पीड है और राइट इसकी 530 MB पर सेकंड की देखने को मिलती है। तो इसके इंटरफेस के ऊपर भी डिपेंड करता है कि आप साटा का कौन सा वर्जन यूज़ करें। अगर साटा का वर्जन 3 यूज़ करते हैं तो आपको सिक्स जी बी पर सेकंड की स्पीड मिलेगी। यहाँ पे गीगा बिट है, नोट बाइट, ठीक है। अगर आप साटा का जो है सेकंड वर्जन यूज़ करते हैं तो आपको जो है थ्री गीगा बिट पर सेकंड की स्पीड मिलेगी। यानी कि अगर आप इसका फर्स्ट वर्जन यूज़ करते हैं साटा का तो आपको स्पीड देखने को मिलेगी 1.5 गीगा बिट पर सेकंड, नोट बाइट, ठीक है। और ऐसे ही अगर आप यूज़ करते हैं दोस्तों M.2 SATA S S D M dot two type की, देखने में तो ये काम तो ये सेम इसी की तरह ही करती है, लेकिन इसका जो ये देखने में कार टाइप की होती है और इसकी स्पीड सेम ही होती है हमारी जो नॉर्मली portable Harddisk है उसकी तरह, ठीक है। तो ये हमारी M.2 SSD है। तो इसकी अगर डिटेल देखें तो इसकी रीड स्पीड आपकी 520 मेगाबाइट पर सेकंड की है और राइट स्पीड भी 500 मेगाबाइट पर सेकंड की है। और ये इंटरफेस है इसका, ये SSD version 3 को सपोर्ट कर रही है। यहाँ पे यहाँ पे 6 गीगा बिट पर सेकंड लिखा है, जो अप्रॉक्स 600 MB पर सेकंड की इसकी स्पीड सपोर्ट करने को मिलती है, ठीक है। यहाँ पे लिखा है type interface M.2 SATA version 3 को सपोर्ट कर रहा है। इसी के साथ दोस्तों अगर आप सेलेक्ट करते हैं, यहाँ पे देखो PCIe एक्सप्रेस यानी कि PCI express 3.0 और इंटू फोर लिखा है, तो ये समझ लीजिए PCI express को स्लोड करता है। M.2 की ये पाँच सौ बारह जी बी की हार्ड डिस्क है, SSD है, और ये PCI express 3.0 यानी कि 3.0 वर्जन है इसका, और 4 लेन को ये सपोर्ट करता है। और इसकी स्पीड देखें तो यहाँ पे आ, लिखा है इसकी जो रीड स्पीड है 2500 मेगाबाइट पर सेकंड लिखा है, 2500 मेगाबाइट पर सेकंड। और इसकी जो रीड स्पीड है वो हमारी 1500 मेगाबाइट पर सेकंड की दे रखी है।
और इसी के साथ दोस्तों यहाँ पे एक क्रूशर की है वन टेराबाइट की P C I four point zero three NAND N V M E M dot two S S D दे रखी है। तो इसकी जो स्पीड है यहाँ पे up to six thousand six hundred megabyte per second की दे रखी है। तो ये वन टेराबाइट की P C I E four point zero को सपोर्ट करता है, ठीक है। और इसकी जो मैक्सिमम स्पीड है six point six G B per second की हमें देखने को मिल रही है, ठीक है। साथ में यहाँ पे अगर इसकी डिटेलिंग पे जाए में तो यहाँ पे भी लिखा होगा ये P C I four point zero N V M E technology के बेस्ड है और यहाँ पे six thousand six hundred megabyte per second पे हमें देखने को मिलती है। अब इसी के साथ दोस्तों अगर आप सेगेट की देखते हैं तो यहाँ पे फायर कूडा की फाइव थर्टी वन टेराबाइट की ये SSD है। ये M dot two P C I version four generation four है और ये इंटू फोर का मतलब फोर लेन को ये सपोर्ट करती है। और साथ में इसकी जो स्पीड है यहाँ पे seven thousand three hundred megabyte per second की है। ये three D T L C NAND को ये सपोर्ट करती है। यहाँ पे दोस्तों एक किंगस्टन की SSD है जिसमें मैं आपको पूरी डिटेलिंग बता देता हूँ कि अगर आप किसी SSD को परचेज़ करते हैं तो आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है। तो यहाँ पे सबसे पहले ये इसका मॉडल है जिसकी मैं बात कर रहा हूँ के सी थ्री थाउजेंड की। तो ये P C I version four point zero को सपोर्ट करता है, एन वी एम ई इसका Protocol है और M dot two S S D को ये पोर्ट के ऊपर ये काम करेगी। तो अगर इसकी डिटेलिंग पे जाते हैं, इसकी स्पेसिफिकेशन देखते हैं तो यहाँ पे ये डिफरेंट डिफरेंट साइज़ में ये आती है। और नीचे जाते हैं तो यहाँ पे इस पे यहाँ पे देखिए फॉर्म फैक्टर, सबसे पहले फॉर्म फैक्टर देख लेना है इसकी हाइट और लेंथ कितनी है, लेंथ और विड्थ। तो M dot two form factor में आती है, ये एम डॉट टू स्लॉट को सपोर्ट करती है। ट्वेंटी टू इसकी विड्थ है और एट्टी जो है एम एम इसकी जो है लेंथ होती है। और इसका इंटरफेस जो है P C I four point zero into four ये इंटरफेस को सपोर्ट करती है एन वी एम ई की। और ये डिफरेंट डिफरेंट कैपेसिटी में आती है। आप कितनी जीबी की ले रहे हैं वो आपको ध्यान देखना है कि अगर पाँच सौ बारह जी बी की ले रहे हैं या वन टेराबाइट, टू टेराबाइट या आप फोर टेराबाइट की ले रहे हैं। और उसमें कंट्रोलर चिप कौन सी लगी होती है, उसमें जो प्रोसेसर होता है वो, तो यहाँ पे फ्यूजन का ई एटीन चिप लगी हुई है हमारी इस मॉडल में। और इसमें जो नैंड चिप लगी होती है, NAND chip three D T L C की नैंड चिप लगी होती है जिसमें हमारा डाटा सपोर्ट करता है। और यहाँ पे रीड राइट स्पीड हमारी कैपेसिटी के हिसाब से है। अगर आप पाँच सौ बारह जी बी की लेते हैं तो यहाँ पे रीड स्पीड हमारी सेवन थाउजेंड की होती है, लेकिन राइट स्पीड जो उसके लिए three thousand nine hundred megabyte per second की है। अगर आप वन टेराबाइट की लेते हैं तो इसमें इसकी राइट जो राइट स्पीड है वो ज़्यादा मिल जाती है। अगर आप टू टेराबाइट की लेते हैं तो ये सेवन थाउजेंड और सेवन थाउजेंड इसकी रीड और राइट दोनों हमें देखने को मिलती है। अगर आपका रैंडमली फोर के रीड राइट स्पीड है तो हमें इतनी स्पीड देखने को मिलती है। तो यहाँ पे दोस्तों टोटल बाइट जो रीड कर सकते हैं यहाँ पे टोटल बाइट रिटर्न, तो अगर 512 जीबी के लेते हैं तो आप उसमें 400 टेराबाइट राइट रिटर्न कर सकते हैं। और ऐसे अगर 4 टेराबाइट के लेते हैं तो वहाँ पे 3.2 यहाँ पे टोटल बाइट रिटर्न कर सकते हैं। और पावर कंजप्शन भी आपकी इस हिसाब से है, तो मैक्स मिनिमम जो है 3.4 वाट से पॉइंट थ्री पॉइंट फोर वाट से लेके थ्री पॉइंट सेवन वाट, और यहाँ पर रीड करते टाइम इतनी वाटेज ये, यानी बहुत कम पावर कंजप्शन है। और साथ में ही ये कितने वोल्टेज पे ऑपरेट होती है, टेम्परेचर कितना होता है इसका, इसका वेट कितना है, और सबसे मेन आपको ध्यान रखना है कि उसका मिलियन ट्रांसफ़र टेराबिट फ्लॉप्स कितना है, ठीक है, उसका एम टी बी एफ कितना है। एम टी बी एफ का मतलब होता है कि उसकी कितने घंटे तक आप उस SSD का यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे इतनी इसके इतने घंटे आप इसको चला सकते हैं। आपको देखना है कि ये कितने घंटे आप इसका यूज़ कर सकते हैं, तो इतने घंटे आप इसको कंटिन्यूसली चला सकते हैं, तब तक इसको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। इसके बाद अगर आप इसका यूज़ करते हैं तो इसकी स्पीड थोड़ी सी कम होने लग जाती है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा टाइमिंग होता है, आपकी SSD लाइफ लॉन्ग रहेगी। तो दोस्तों ये थी छोटी सी इन्फॉर्मेशन SSD के बारे में जो मैंने आपके साथ शेयर करी है। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको कुछ ज़रूर सीखने को मिला होगा। वीडियो अच्छी लगी हो इसको लाइक करें, साथ में मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक अपना ध्यान रखें। Thanks for watching.